Good morning students. This is your Hindi book that is Sunheri Dhoop. Today we will read chapter number 4 of this book that is Varsha Rani. Let's start reading. बारिश का मौसम बड़ा सुहावना होता है। बारिश सभी को अच्छी लगती है। बारिश से गर्मी दूर होती है। बारिश होने पर बच्चे, बड़े, पशु पक्षी सभी प्रसन्न हो जाते हैं। इस स्टोरी में हमें बारिश के बारे में बताया गया है कि बारिश का मौसम बहुत ही अच्छा होता है, सभी को अच्छी लगती है, बड़ों को, बच्चों को, स्पेशली बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। बारिश से गर्मी दूर होती है और सभी पशु पक्षी भी खुश हो जाते हैं। फर्स्ट स्टैंजा, रिमझिम रिमझिम बरसा पानी, देखो आ गई वर्षा रानी। काले काले बादल गरजे, झम झमाझम जमकर बरसे। चमचम बिजली चमक रही है, चारों ओर हरियाली है। छम छम बूंदे बरस रही है, घनघोर घटा मतवाली है। भर गए सारे ताल तलैया, मेंढक गीत सुनाते हैं। सौंधी मिट्टी महक रही है, पेड़ खड़े मुस्काते हैं। मैं भी आऊँ तुम भी आओ, बारिश में खूब सब खूब नहाओ। कागज की सब नाव बनाओ, मिलकर पानी में तैराओ। क्या कहा गया है कि बारिश आने से रिमझिम पानी बरसता है, काले काले बादल गरजते हैं और बहुत जमकर बरसते हैं। बिजली चमक रही है, चारों ओर हरियाली है, छम छम बूंदे बरस रही है, घनघोर घटा है। सारे ताल तलैया सरोवर नदी भर गए हैं, मेंढक गीत सुनाते हैं, अच्छी अच्छी मिट्टी की खुशबू आ रही है, पेड़ भी ग्रीन ग्रीन हरिया हरे हो जाते हैं। मैं भी आऊँ तुम भी आओ, मैं भी आ रहा हूँ तुम भी आओ, बारिश में सब खूब नहाओ। सभी बच्चे क्या बनाते हैं, बारिश का मौसम आते है तो कागज़ की नाव बनाते हैं और पानी में तैराते हैं। Now turn on the next page number that is thirty eight.
ਕੌਟਨ ਦੀ ਹੈਗੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਧੂਪ ਲਾ ਦਿੰਦੀ ਕੱਲ ਵੀ ਧੂਪ ਲਾਈ।
शब्दार्थ, गरजना बादलों की आवाज़, जमकर खूब, घनघोर घटा काले काले बादल, तलैया पानी के छोटे तालाब, सौंधी सुगंधित। नेक्स्ट, कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। तो ये आप पीछे से कंप्लीट करोगे, ये पीछे स्टैंजा दिया गया है, आप वहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। Turn on the next page number thirty nine. समान तुक वाले शब्द लिखने हैं। पानी, रानी, काला, ज्याला, जिसकी सेम साउंड आए, और, जोर, बरस, सरस, तरस, ताल, बाल, महक, चहक।
आगे देखिए आपको इन्हें पढ़ना है, समझना है और लिखना है। रानी कैसे बना है? र आ न ई, रानी। गीत, ग ई त अ, गीत। बिजली, ब ई ज अ ल ई, बिजली। देखो बिजली बड़ी की साउंड है तो बड़ी ई। तलैया, त अ ल ए य आ, तलैया। Thanks.